Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ का varnika बुक है, उसका लेसन थ्री मां कहानी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। उसका ऑब्जेक्टिव बुक का क्वेश्चन लेकर आए हैं बिहार बोर्ड से रिलेटेड। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन है वो है आपका, मां कहानी किस लेखक द्वारा रचित है? तो इसका ऑप्शन ए है श्रीनिवासन, जो सॉरी गलती से लिखा गया है, इसको लिख लीजिएगा आप, श्रीनिवास होगा। ऑप्शन बी सतकोड़ी होता, ऑप्शन सी ईश्वर पेटलीकार की एंड ऑप्शन डी सुजाता। तो इसका सही आंसर क्या होगा? आप लोग की बुक पढ़े होंगे तो आप लोग को मालूम होगा जो मां कहानी है उसका लेखक कौन है। तो इसका सही answer option number C Ishwar Petlikar, यानी ईश्वर पेटलीकार है जो मां कहानी का लेखक है, मां कहानी को लिखे हैं। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, मंगू की माँ की कितने संतानें थी? इसका ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार एंड ऑप्शन डी पाँच। यानी मंगू की माँ है उसकी कितने संतानें थी? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही answer option number C, Mangu की जो माँ थी उसके चार संतानें थी, दो लड़का और दो लड़कियाँ। चलिए तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। इसका तीसरा क्वेश्चन है, मंगू के अलावा उसकी माँ की कितने संतानें थी? ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार एंड ऑप्शन डी पाँच। तो मंगू के अलावा, अलावा मतलब होता है उसको छोड़कर, यानी मंगू को छोड़कर मंगू की माँ की तीन संतानें थी, दो लड़के और एक लड़कियाँ। तो चलिए इसका चौथा क्वेश्चन देखते हैं। चौथा क्वेश्चन है वो है आपका, मां कहानी का मुख्य पात्र कौन था? तो इसका option A Lakshmi, option B Sita, option C Najamma Nagamma and option D Mangu. Maa kahani है उसके बारे में सब प्रमुख रूप से किसके बारे में बताया गया है? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, मंगू के बारे में इसमें प्रमुख रूप से चर्चा किया गया है। तो चलिए इसका पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। पांचवा क्वेश्चन है वो है आपका, मंगू जन्म से ही थी। ऑप्शन ए पागल, ऑप्शन बी गूंगी, ऑप्शन सी अंधी एंड ऑप्शन डी ए और बी दोनों। तो इसका सही आंसर क्या होगा? मंगू जन्म से क्या थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी ऑप्शन नंबर डी ए और बी दोनों। जो मंगू थी जो जन्म ली थी जन्म से ही पागल और उसके साथ साथ गूंगी दोनों थी, पागल और गूंगी दोनों थी मंगू जन्म से ही। तो चलिए इसका सिक्स क्वेश्चन देखते हैं। सिक्स क्वेश्चन वो है आपका, मंगू के कितने भाई थे? ऑप्शन ए दो, क्या है? ऑप्शन ए हो जाएगा आपका दो, ऑप्शन बी एक, ऑप्शन सी तीन एंड ऑप्शन डी चार। यानी मंगू के कितने भाई थे? तो अब हम हम आपको बताएं कि मंगू थी, उसके मंगू के अलावा उसके तीन भाई और बहन थे, जिसमें दो क्या था, जिसमें दो भाई और एक बहनें। तो इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मंगू के दो भाई थे। चलिए सेवन क्वेश्चन देखते हैं। सेवन क्वेश्चन है वह आपका, पराई माँ ही कान छेदती है, यह क्या है? तो इसका ऑप्शन ए है कहावत, ऑप्शन ए क्या है आपका? ऑप्शन ए कहावत, ऑप्शन बी मुहावरा, ऑप्शन सी छंद एंड ऑप्शन डी सोरठा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? आप लोग सोचिए कि पराई माँ ही कान छेदती है, क्या होना चाहिए? तो चलिए हम बताते हैं, इसका सही आंसर होगा कहावत। ये क्या है आपका? कहावत है। इसका अगला क्वेश्चन देखते हैं। आठवां क्वेश्चन है वह है आपका, किसने कहा था कि अगहन महीना में मंगू ठीक हो जाएगी? ऑप्शन ए ज्योतिषी, ऑप्शन बी पंडित, ऑप्शन सी विद्वान एंड ऑप्शन डी वैज्ञानिक। यानी किसने कहा था जो मंगू को, जो मंगू थी जो पागल और गूंगी थी लड़की जन्म से ही, जो अगहन महीने में ठीक हो जाएगी? तो गांव के एक व्यक्ति थे ज्योतिष, उसने मंगू के माँ से कहा था कि वो अगहन महीने में ठीक हो जाएगी। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। नौ की नौवां क्वेश्चन है वो आपका, माँ के लिए कौन सा माह आराध्य बन गया था? Option A Magh, option B Aghan, option C Paush and option D Chait. यानी माँ का, माँ के लिए कौन सा माह था, कौन सा महीना था जो आराध्य बन गया? तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी अगहन। माँ के लिए अगहन महीना था जो आराध्य बन गया था। इसका अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए इसका दसवां क्वेश्चन देखते हैं। दसवां क्वेश्चन है वो है आपका, मंगू की बड़ी बहन का नाम क्या नाम था? Option A Aditi, option B Kammu, option C Riya and option D Kavita. नहीं, इसका सही आंसर क्या होना चाहिए आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में। तो चलिए हम बताते हैं। मंगू की बड़ी बहन थी उसका नाम था, मंगू से बड़ी थी उसका नाम था कम्मू। इसका ग्यारहवां क्वेश्चन देखते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन है वो है आपका, कन्या कन्या विद्यालय में पढ़ने वाली लड़की जो बाद में पागल हो गई थी उसका नाम क्या था? Option A Kusum, option B Meera, option C Madhu and option D Savita. यानी गांव का एक स्कूल था कन्या विश्वविद्यालय, उसमें एक लड़की पढ़ती थी जो बाद में पढ़ते समय पढ़ते पढ़ते बाद में पागल हो गई थी, उसका नाम था ऑप्शन ए कुसुम, उसका कुसुम नाम था जो उस विद्यालय में पढ़ते पढ़ते पागल हो गई थी।
तो चलिए तेरहवा क्वेश्चन, बारहवा क्वेश्चन देखते हैं। बारहवा क्वेश्चन है वो आपका, मां कहानी किस भाषा में अनुदित है? अनुदित मतलब कि किस भाषा में लिखा गया है। तो ऑप्शन ए है आपका Kannada, option B Gujarati, option C Tamil and option D Odia. यानी मां कहानी है जो किस भाषा में लिखा गया है, तो इसका सही आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो चलिए हम इसका बताते हैं। मां कहानी है जो गुजराती भाषा में लिखा गया है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा गुजराती। तो इसका तेरहवा क्वेश्चन है, देखिए तेरहवा क्वेश्चन है, मंगू की माँ अस्पताल को किसकी उपमा देती है? क्या है, मंगू की माँ अस्पताल को किसका किसका उपमा देती है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए है गौशाला, ऑप्शन बी है पाठशाला, ऑप्शन सी है कारागार एंड ऑप्शन डी है छात्रावास। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गौशाला। यानी मंगू की माँ है जो अस्पताल है उसको गौशाला की उपमा देती है, उसको गौशाला वो कहती है। तो चलिए चौदहवां क्वेश्चन देखते हैं। चौदहवां क्वेश्चन है वो है आपका, ईश्वर पेटलीकार किस भाषा के कथाकार, यानी कथाकार मतलब होता है लेखक, लेखक है। तो ऑप्शन ए क्या है आपका, option A Malayalam, option B Marathi, option C Gujarati and option D Bhojpuri. Ishwar Petlikar है वो किस भाषा में लिखा गया है कहानी? तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गुजराती भाषा में ईश्वर पेटलीकार लिखा गया है। तो चलिए देखते हैं पंद्रहवां क्वेश्चन। इसका पंद्रहवां क्वेश्चन है वो एक क्या होना चाहिए, पंद्रहवां क्वेश्चन है देखिए, मंगू को लोग कहाँ भर्ती करने की सलाह देते थे? तो इसका ऑप्शन नंबर है गौशाला, ऑप्शन बी पाठशाला एंड ऑप्शन सी कारागार एंड ऑप्शन डी अस्पताल। यानी गांव के लोग थे जो जो मंगू की माँ से मंगू को भर्ती करने के लिए कहते थे, जो पागल लड़की थी, पागल और गूंगी, उसको भर्ती करने के लिए कहते थे अस्पताल में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अस्पताल में गांव के लोग मंगू की माँ को भर्ती करने के लिए, मंगू के माँ से बोलते थे मंगू को भर्ती करने के लिए अस्पताल में। तो thanks, आप मिलते हैं अगले वीडियो में।